नमस्कार, स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Lungsukh में, Lungsukh BecauseEveryBreathMatters, और मैं आपका दोस्त DrAnkush। पिछले कुछ वीडियोस में मैं उम्मीद करता हूं कि कंटेंट आपको पसंद आ रहा है, आपके लिए वैल्यूएबल साबित हो रहा है। जैसा कि हमने पिछले कुछ वीडियोस में जाना ट्यूबरकुलोसिस की बीमारी के बारे में, आज की वीडियो की इस सीरीज़ से हम हमारी डिस्कशन जारी रखेंगे एक और तरह की बीमारी के बारे में जो कि, अ, चेस्ट स्पेशलिस्ट के लिए बहुत ही कॉमनली हमें देखने को मिलती है, लेकिन एक डायग्नोस्टिक चैलेंज होता है वो हमारे बाकी सारे, अ, डॉक्टर मित्रों के लिए। बीमारी का नाम है Interstitial Lung Disease। सुनने में जितना कॉम्प्लिकेटेड साउंड कर रहा है एक्चुअली उतना है नहीं। साधारण भाषा में अगर मैं समझाऊं Interstitial Lung Disease क्या है, जैसे कि आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं साधारण भाषा में कि फेफड़े सिकुड़ने की बीमारी। आ, इस तरह से इमेजिन करिए कि आपके घर में अगर एक जाली है, उस जाली के अंदर अगर आप एक सीमेंट की परत लगा देंगे तो उस जाली के आर पार हवा का आगा आना जाना नहीं हो पाएगा, या फिर होगा भी तो बहुत डिफ़िकल्टी से होगा, बहुत प्रेशर लगा करके होगा। सेम चीज़ अगर हमारे लंग्स के अंदर होती है कि लंग्स के अंदर एक किसी तरह का पर्दा सा बन जाए या फिर लंग्स सिकुड़ने लगे, फाइब्रोसिस होने लगे, तो उसको साधारण भाषा में जो मैं समझा रहा हूँ इसे कहते हैं Interstitial Lung Disease। हो क्या रहा है, लंग्स के अंदर छोटे-छोटे, अ, एल्वियोलाई होते हैं, यानी कि हवा के फुग्गे उसको साधारण भाषा में कह सकते हैं, जिनके अक्रॉस गैस एक्सचेंज होता है। गैस एक्सचेंज से हमारा क्या मतलब है कि ऑक्सीजन उनके ज़रिए ब्लड स्ट्रीम में जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड वहीं से बाहर आ जाती है। इस पूरी यूनिट को जहाँ पे एल्वियोलाई है, यानी कि हवा के छोटे-छोटे गुब्बारे से हैं, उसके साथ में हल्की सी स्पेस और एक ब्लड वेसल रहती है, इसको एक छोटी यूनिट को हम पूरा एल्वियोलो कैपिलरी यूनिट कहते हैं, या फिर इसमें, अ, इसके बीच की स्पेस को इंटरस्टिशियम कहा जाता है। इस पूरे चैनल के अंदर कहीं पे भी कोई रुकावट होती है तो उसे हम Interstitial Lung Disease का नाम देते हैं। साधारण भाषा में समझने के लिए बहुत ज़्यादा टेक्निकल टर्म्स का ना प्रयोग करते हुए इसे हम फेफड़े सिकुड़ने की बीमारी कह सकते हैं। फेफड़े सिकुड़ने की बीमारी के कारण की अगर हम आएँ तो कारण बहुत तरीके के हैं। कुछ पेशेंट्स के अंदर स्मोकिंग की वजह से होती है ये, जैसे कि हम बीमारी का नाम देखें इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस है, या फिर और भी smoking related interstitial lung disease होते हैं। हम टेक्निकल टर्म्स में ना जाते हुए कुछ कुछ मेन मेन बीमारियों के नामों के बारे में जानेंगे। उसके अलावा कुछ तरह की बीमारियां रहती हैं Interstitial Lung Disease में, जो कि किसी मरीज़ को अगर गठिया है, यानी कि कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर, आर्थराइटिस है, उनसे रिलेटेड रह सकती है नॉन स्पेसिफिक इंटरस्टिशियल निमोनिया, जिसको एन एस आई पी कहा जाता है। उसके अलावा कुछ तरह के कॉमनली आजकल जो बहुत कॉमनली हमें देखने को मिलती है बीमारी, हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस।
अक्सर मरीज़ों के अंदर जो हिस्ट्री देखने को मिलती है वो ये होता है कि मरीज़ के घर में किसी तरह के अगर पक्षी हैं उनसे हो सकता है, या फिर अगर उसका एक्सपोजर कबूतरों से या किसी और तरह के पक्षी से, चिड़िया से बहुत ज़्यादा है तो हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस की बीमारी हो सकती है। इसके अलावा जो Interstitial Lung Disease के अंदर कुछ बीमारियां आती हैं, वो बहुत ही कॉमनली पाई जाती हैं हमारे अलग-अलग तरह के वर्कर्स के अंदर। ऑक्यूपेशनल लंग डिजीज़ जिनके अंदर हम कह सकते हैं ऑक्यूपेशनल ILD. ऑक्यूपेशनल ILD में अलग-अलग तरह के एक्सपोजर, खास करके जो भी हमारे मरीज़ फैक्ट्रीज़ में काम करते हैं, अलग-अलग तरह के जहाँ पे मेटल्स की फैक्ट्री हैं वहाँ पर पे वहाँ पर ये तरह की बीमारियाँ अक्सर देखने को मिल सकती हैं। स्पेसिफिक तरह के नामों के अंदर मैं नहीं जा रहा हूँ, लेकिन अलग-अलग तरह के ऑक्यूपेशन जहाँ पर कि किसी भी तरह का डस्ट एक्सपोजर उनको हो रहा है, धुआं बहुत ज़्यादा निकलता है फैक्ट्री के अंदर, तो इनको भी Interstitial Lung Disease की बीमारी हो सकती है। इसके प्र-, इसके अलावा Interstitial Lung Disease के और भी विभिन्न तरह के प्रकार होते हैं। एक और तरह का वेरिएंट Interstitial Lung Disease का माना जा सकता है, वो होती है सार्कोइड की बीमारी, सार्कोइडोसिस की बीमारी, जिसके बारे में हम किसी सेपरेट वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। अभी हम एक और चीज़ जान लेते हैं कि Interstitial Lung Disease जो है, यानी कि फेफड़े सिकुड़ने की बीमारी, दूसरी तरह की सांस की बीमारियों से अलग क्यों है। मरीज़ को सिम्टम्स जो आते हैं वो बहुत ही कॉमन टाइप के सिम्टम्स आते हैं, जिससे कि ये बीमारी ईजिली डायग्नोज नहीं हो पाती अनलेस एंड अनटिल ठीक तरह से डायग्नोस्टिक प्रोटोकॉल फॉलो करे जाए। जो सबसे कॉमन सिम्टम्स मरीज़ों को आता है वो आता है सूखी खांसी। कुछ समय से सूखी खांसी हो रही है जो कि साधारण दवाइयों से, गोलियों से, इन्हेलर से रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है। तो एक ये पॉइंटर हो सकता है आपके कि हाँ शायद Interstitial Lung Disease हो सकती है। दूसरी चीज़, चलने फिरने में सांस फूलना। जैसा कि ये बहुत ही आम सा सिम्टम है, ये बहुत ऑलमोस्ट सभी तरह की सांस की बीमारियों के अंदर देखा जा सकता है। सूखी खांसी के साथ में इस चलने फिरने में सांस फूलना, और एक और चीज़ जो Interstitial Lung Disease के पेशेंट्स में देखी जाती है बहुत कॉमनली कि चलने फिरने में सांस फूलने के साथ शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, जिसको हम कहते हैं एक्सरसाइज डिसैचुरेशन। तो एक्सरसाइज डिसैचुरेशन आप लोग अब घर पे ही चेक कर सकते हैं, because thanks to Covid हमारे मेजॉरिटी लोगों के घरों के अंदर पल्स ऑक्सीमीटर आजकल अवेलेबल है। तो आप चलने फिरने पे अपनी ऑक्सीजन सैचुरेशन चेक कर सकते हैं कि क्या इसके अंदर कुछ गिरावट आ रही है या नहीं आ रही। ये बहुत ही कॉमन से सिम्टम है कि सूखी खांसी आना कुछ वक्त से, साथ में अगर आपको चलने फिरने में सांस फूल रहा है, ऑक्सीजन आपकी डिप हो रही है, और आपको हिस्ट्री है कि हमारा पिजन एक्सपोजर बहुत ज़्यादा रहता है, कबूतरों से एक्सपोजर ज़्यादा रहता है, या फिर हम स्मोकिंग करते हैं या किसी तरह की ऐसी फैक्ट्री में काम करते हैं जहाँ पे कि धुएं का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, या इस तरह की हमें हिस्ट्री है, कि हमें आर्थराइटिस की हिस्ट्री है या किसी और तरह की कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर का हिस्ट्री है, तो आपके Pulmonologist से मिलकर के अपना स्क्रीनिंग ज़रूर करवाएं Interstitial Lung Diseases के बारे में। ये कॉमन symptoms हैं Interstitial Lung Disease के पेशेंट्स के बारे में। आज के वीडियो में हमने जाना कि Interstitial Lung Disease क्या होती है और क्या-क्या उसके symptoms हो सकते हैं और किन-किन कंडीशंस में हम Interstitial Lung Disease को सस्पेक्ट करते हैं। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि Interstitial Lung Disease को डायग्नोस करने के लिए किस तरह से हमें डायग्नोस्टिक प्रोटोकॉल बनाना है। तो ट्यून्ड इन रहिए और फॉलो करते रहिए आपका अपना चैनल Lungsukh, BecauseEveryBreathMatters। चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैं आपका दोस्त DrAnkush इजाज़त चाहूँगा आपसे आज के लिए। आज के वीडियो में इतना ही। मिलूंगा जो आपसे जल्दी ही अगले वीडियो में Interstitial Lung Disease के वीडियो के पार्ट नंबर 2 में, जिसमें हम जानकारी लेंगे Interstitial Lung Disease को डायग्नोस किस तरह से सही तरीके से करना है उसके अंदर। आपका दोस्त DrAnkush इजाज़त चाहूँगा आपसे। Thank you so much.